स्वागत है आप सभी का GS Magnet के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। तो साथियों, Bihar Police परीक्षा 21,391 पोस्ट के लिए जो एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड हुआ है, अभी तक एग्ज़ाम का कोई डेट क्लियर नहीं हुआ है, जिसको लेकर के काफ़ी सारे स्टूडेंट अपना पढ़ाई काफ़ी कमज़ोर कर दिए हैं, यानी कि बहुत लोग अपना पढ़ाई छोड़ दिए हैं। देखिए, आपका सिलेक्शन इस तरह नहीं होगा। आपको सिलेक्शन लेने के लिए लगातार आपको पढ़ाई जारी रखना पड़ेगा जब तक आपका एग्ज़ाम समाप्त नहीं हो जाता है। ठीक है, कुछ निजी कारणों से कुछ दिनों से आपका प्रैक्टिस सेट नहीं करवाया जा रहा था, लेकिन आज से आपका प्रैक्टिस सेट शुरू हो रहा है, यानी कि 12/2/2024 आज से शुरू हो रहा है। और देखिए, प्रैक्टिस सेट 1 रहेगा, ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी और रोशन आनंद सर का प्रैक्टिस सेट होगा। ठीक है, यह न्यू प्रैक्टिस सेट होगा और इसी न्यू प्रैक्टिस सेट से हम लोग Bihar police special test GK GS वे सारे प्रश्न हम लोग इस सेट में कंप्लीट करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो आप सभी डेली इस क्लास के साथ जुड़िए, ठीक है, और अपने तैयारी को और से और मजबूत कीजिए। ठीक है ना, तो आइए हम लोग ज़्यादा समय व्यर्थ ना करते हुए सेशन को शुरू करते हैं। सेशन शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके बगल वाले जो घंटी है उसे प्रेस कर दीजिएगा, ताकि कोई भी video BSSC, Bihar police, Bihar दरोगा से संबंधित इस चैनल पर लाया जाए तो यूट्यूब के माध्यम से वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिले और आप आसानी से उस वीडियो को देख सकें। ठीक है, ये सेट ज्ञान बिंदु जी एस एकेडमी और रोशन आनंद सर का ही है, न्यू प्रैक्टिस सेट है, मैं बार बार आप सभी को बता दे रहा हूँ। ठीक है, देखिए इस सेट का पहला प्रश्न आपसे पूछा गया है, किस अधिनियम के द्वारा Presidency Corporation Chambers of Commerce विश्वविद्यालय और जमींदारों के लिए अलग से प्रतिनिधित्व का प्रदान किया गया, यानी कि प्रावधान किया गया, किस अधिनियम के तहत आपसे पूछा गया है। ध्यान रखिएगा 1909 के अधिनियम के तहत। ठीक है, और इसी अधिनियम को मार्ले मिंटो सुधार भी कहा जाता है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, तो ऑप्शन ए दिया गया है 1909, ऑप्शन ए हो जाएगा पहले नंबर प्रश्न का सही जवाब। ठीक है, दूसरे नंबर प्रश्न को देख लीजिए, भारतीय संविधान पर कुल कितने सदस्यों ने हस्ताक्षर किया, यानी कि सिग्नेचर कुल कितने लोगों ने किया था। आप सभी जानते हैं दो सौ चौरासी सदस्यों ने हस्ताक्षर किया था। ऑप्शन बी में दिया गया है दो सौ चौरासी, जो लोग भी बी बता रहे हैं बिल्कुल आपके प्रश्न का सही जवाब है। ठीक है, अगला प्रश्न तीन नंबर है। ठीक है, अगले प्रश्न तीन नंबर में कुछ त्रुटियां है, इसको आप लोग स्किप कर दीजिए। चौथे नंबर प्रश्न को देखिए, भारतीय संविधान में केंद्र द्वारा राज्य के राज्यपालों की नियुक्ति संबंधी प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है, किस देश के संविधान से लिया गया है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए कनाडा के संविधान से लिया गया, ठीक है। और ध्यान रखिए, राज्यपालों के नियुक्ति से संबंधित अगर आपसे अनुच्छेद पूछे, ध्यान रखिएगा आप लोग, अनुच्छेद एक सौ तिरपन के अनुसार प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होंगे, ठीक है। और यहीं पर ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद एक सौ पचपन के तहत यानी कि 155 के तहत राज्यपाल की नियुक्ति कौन करते हैं, तो भारत के राष्ट्रपति करते हैं। ऑप्शन ए हो जाएगा चार नंबर प्रश्न का सही जवाब। पांचवा नंबर प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित धर्मनिरपेक्षता शब्द की तार्किक व्याख्या करता है। क्या व्याख्या करता है? तो ध्यान रखिएगा आप लोग, ऑप्शन सी, भारत में सभी धर्म समान और उन्हें सरकार का समर्थन प्राप्त है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी होगा पांच नंबर प्रश्न का सही जवाब। पढ़ लीजिए एक बार प्रश्न को अच्छे से, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए छह नंबर, भारतीय संविधान के द्वारा मूल अधिकार के अंतर्गत प्रदत्त समता के अधिकार अपवाद है। देखिए काफी इंपॉर्टेंट और टॉप प्रश्न है, ऐसे ही पांच छह प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं जो आपके रिजल्ट पर प्रभाव डालते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, यानी कि इस ऑप्शन में दिए गए उपयुक्त सभी कथन सही है। आप लोग वीडियो को एक बार स्टॉप कीजिए और तीनों कथन को अच्छे से पढ़ लीजिए। जैसे कथन एक में दिया गया है ऑप्शन ए में, राष्ट्रपति या राज्यपाल अपने कार्यकाल में किए गए कार्यों के लिए किसी भी न्यायालय में जवाबदेह नहीं है, बिल्कुल सही जवाब है, ठीक है ना। तो उपयुक्त सभी कथन सॉरी ऑप्शन सही दिया गया है। सातवां नंबर प्रश्न है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है। तो दो सौ उनचास का अगर संबंध आपसे बात किया जाए तो राष्ट्रहित में राज्य सूची के किसी विषय पर संसद के कानून बनाने की शक्ति, ऑप्शन ए संबंधित हो जाएगा दो सौ उनचास अनुच्छेद से, ठीक है ना। अगला प्रश्न है आठ नंबर, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए। एक तरफ राज्य दिया गया है, एक तरफ लोकसभा का सीट दिया गया है। देखिए बात किया जाए कर्नाटक में तो कर्नाटक में उनतीस सीट है, ए का हो जाएगा आपका चार, ठीक है। वही देखिएगा राजस्थान में तो पच्चीस है, बी का कितना हो जाएगा एक, ठीक है। केरल में बात किया जाए तो केरल में हो जाएगा बीस सीट, तो सी का हो जाएगा दो, ठीक है। महाराष्ट्र में देखा जाए अड़तालीस सीट है, यानी कि डी का आपका तीन हो जाएगा। ऑप्शन आप लोग देख लीजिए, पहला ऑप्शन गलत है, ठीक है ना। वही आगे देखिएगा आप लोग, तो ऑप्शन देखिए डी को मिला लीजिए, ठीक है। ए का आपका कितना हो गया चार, बी का एक, सी का दो और डी का तीन, ठीक है ना। तो डी हो जाएगा आपके आठ नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है नौ नंबर, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने हटाए जाने वाले प्रस्ताव को लोकसभा अध्यक्ष को देने के लिए कितने सदस्यों का हस्ताक्षर आवश्यक है? देखिए अगर समर्थन का अगर बात किया जाए तो ध्यान रखिएगा सौ, सौ ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है दस नंबर, वर्तमान में भारत के कितने राज्य में द्विसदनीय विधायिका है? वर्तमान में अगर आपसे पूछा गया है, ध्यान रखिएगा छह राज्यों में है, जैसे बिहार में भी है, उत्तर प्रदेश में भी है, ठीक है। कमेंट में बताइए, काफ़ी बार हम छह राज्यों का नाम बता चुके हैं, मैं चाहूँगा आप सभी कमेंट में बताइए ताकि आपका मैं देख सकूं कि कितना रिवीजन है, ठीक है। ग्यारह नंबर प्रश्न है, पर यानी कि परमान डॉल्फिन अभ्यारण्य बिहार के किस जिला में है? तो देखिए यह बिहार के जो जिला में है ना, ध्यान रखिएगा अररिया में है। कहाँ है? अररिया, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा ग्यारह नंबर प्रश्न का सही जवाब। बारह नंबर प्रश्न है, बिहार के किस जिला में सर्वाधिक में शीशा पाया जाता है? सर्वाधिक में शीशा का अगर देखा जाए तो भागलपुर में पाया जाता है। सी हो जाएगा बारह नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न पढ़िए तेरह नंबर, भारतीय वानिकी अनुसंधान शिक्षा परिषद की पहली महिला महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ध्यान रखिएगा आप लोग, पहली महिला के रूप में जिनका न्यूनतम यानी कि नियुक्ति हुआ है, कंचन देवी का नाम आप लोग ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया, ठीक है, ये हो जाएगा सही जवाब। अगला प्रश्न देखिए चौदह नंबर, भारत के पहले दूरसंचार उत्कृष्टता केंद्र की शुरुआत किस राज्य में की जाएगी? करेंट अफेयर के प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप जानते हैं छह से सात मंथ पहले का करेंट अफेयर पूछता है, ध्यान रखिएगा चौदह का सही जवाब उत्तर प्रदेश हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न बताइए पंद्रह नंबर, दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किस देश में किया गया है? देश का नाम यहाँ पर पूछा गया है, ध्यान रखिएगा Saudi Arab, option number A हो जाएगा पंद्रह नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है सोलह नंबर, ग्रेट चैनल निम्नलिखित में से किसके बीच है? देखिए ग्रेट चैनल के बारे में अगर देखा जाए तो इंदिरा पॉइंट इंडोनेशिया, ठीक है, इंदिरा पॉइंट और इंडोनेशिया के बीच में है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए हो जाएगा सोलह नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला प्रश्न है सत्रह नंबर, निम्नलिखित में से भारत में कोयला उत्पन्न करने वाला भौमिकीय समूह बताइए। देखिए भौमिकीय समूह यानी कि आपसे चट्टान पूछ रहा है, ठीक है, और सर्वाधिक कोयले की प्राप्ति लगभग अंठानवे प्रतिशत जो कोयला प्राप्ति होता है भारत को, ठीक है, गोंडवाना, गोंडवाना ध्यान रखिएगा, गोंडवाना, ठीक है, गोंडवाना समूह से, ऑप्शन सी हो जाएगा सत्रह नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखिए अठारह नंबर, एक तरफ दर्रा दिया गया है, एक तरफ राज्य दिया गया है। आप सभी जानते हैं कि बारह लाजपा दर्रा का संबंध है यानी कि हिमाचल प्रदेश से, ठीक है, तुज्जू दर्रा मणिपुर से, ठीक है। आगे देखिएगा अरुणाचल प्रदेश, अगर यहाँ मिला लीजिए पहले एक का क्या हो जाएगा ए, ठीक है, और बी का क्या हो जाएगा यानी कि दो का क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, ठीक है। और आगे देखिएगा तो थांगला दर्रा जम्मू कश्मीर, पांग साउ दर्रा अरुणाचल प्रदेश, तीन का सी और डी का चार, ऑप्शन ए हो जाएगा अठारह नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है उन्नीस नंबर, एक तरफ जलप्रपात दिया है, एक तरफ नदी दिया है, ठीक है। कुंचिकल जलप्रपात बराही नदी, ए का ए होगा।
दसम जलप्रपात कहाँ हो जाएगा? कांची नदी, यानी कि दो का डी हो जाएगा, ठीक है। गौतम धारा अगर आपसे पूछेगा तो रारू नदी हो जाएगा, यानी कि तीन का क्या हो जाएगा? बी। और देखिए साडनी पूछेगा तो शंख नदी सी बता दीजिएगा। मिलाइए आप लोग, ए का ए, बी का यानी कि दो का डी, तीन का बी और चार का सी, ठीक है। ऑप्शन ए में दिया गया है, सही है आपके प्रश्न का जवाब, ठीक है। आगे देखिए बीसवां नंबर प्रश्न है, नर्मदा घाटी परियोजना से संबंधित दुष्प्रभावित राज्य। देखिए प्रभावित राज्य के बारे में पूछा है तो मध्य प्रदेश हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। इक्कीस नंबर प्रश्न है, रबी फसलों को कब बोया जाता है? तो आप जानते हैं कि जब वर्षा होता है तो रबी फसल बोया जाता है, सॉरी वर्षा नहीं, देखिए रबी फसल यानी कि शीत ऋतु में बोया जाता है, ठीक है। शीत ऋतु यानी कि गेहूं क्या है, गेहूं अभी गेहूं लगा है ना, तो गेहूं क्या है, रबी फसल है, ठीक है। और ध्यान रखिएगा इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन सी अक्टूबर से नवंबर में बोया जाता है, ठीक है ना। अगला प्रश्न है बाईस नंबर, निम्नलिखित को सम्मिलित कीजिए। एक तरफ ताप विद्युत विद्युत परियोजना है, एक तरफ राज्य है, ठीक है। अगर आप लोग मिलाइएगा तो रामागुंडम किस राज्य से संबंधित है? तेलंगाना से है, ठीक है। और सिम्हाद्री कहाँ से है? आंध्र प्रदेश से है, यानी कि एक का आपका हो जाएगा बी और बी का हो जाएगा आपका ए, ठीक है। सॉरी दो का हो जाएगा आपका, ध्यान रखिए यहाँ पर दो का हो जाएगा ए, ठीक है। आगे देखिएगा विंध्याचल, विंध्याचल के बारे में अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग, यानी कि भूमध्य प्रदेश हो जाएगा, ठीक है। तीन का हो जाएगा डी, और कहलगांव कहाँ हो जाएगा? बिहार हो जाएगा, यानी कि चार का सी। मिला लीजिए, बी में दिया है ए का बी, दो का ए, तीन का डी, ठीक है, और चार का सी। ऑप्शन बी होगा बाईस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है तेईस नंबर, निम्न में से किस सागर का जल खारा है? तो खारा अगर आपसे पूछे जाएगा तो ध्यान रखिएगा मृत सागर, ऑप्शन सी हो जाएगा। चौबीस नंबर प्रश्न पढ़िए, वह देश जो क्षारीय यानी कि क्षारीय अपवाह का उदाहरण प्रस्तुत करता है, देश का नाम पूछा गया है, ध्यान रखिएगा आप लोग श्रीलंका हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। चलिए आगे देखिए, डियागो गार्सिया कहाँ स्थित है? डियागो गार्सिया के बारे में अगर आपसे बात किया जाए तो हिंसा महासागर में, सॉरी हिंद महासागर, ठीक है, हिंद महासागर आपके प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। छब्बीस नंबर प्रश्न है आपका, धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? तो भू राजस्व की दर आप लोग ध्यान रखिएगा यानी कि एक बटा तीन है, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर ए में दिया गया है। अगला प्रश्न देखिए सत्ताईस नंबर, निम्नलिखित को सुमिलित कीजिए, दर्शन और एक तरफ प्रवर्तक हैं। ध्यान रखिएगा न्याय दर्शन के प्रवर्तक अगर आपसे पूछा जाए एग्जाम में तो ध्यान रखिएगा आप लोग यानी कि तार्किक चिंतन हो जाएगा, ठीक है, यानी कि ए का आपका क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। वही ध्यान रखिएगा मीमांसा दर्शन का अगर बात किया जाए तो वैदिक अनुसंधान हो जाएगा, ठीक है, यानी कि बी का आपका तीन हो जाएगा, ए का चार, बी का तीन। और ध्यान रखिएगा सी सांख्य दर्शन वास्तविक ज्ञान का अधि अभिग्रहण, यानी कि सी का एक हो जाएगा, डी का हो जाएगा आपका दो, ठीक है, वेदांता दर्शन के आत्मज्ञान हो जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन बी में दिया गया है, बी आपके सत्ताईस नंबर प्रश्न का सही जवाब होगा। एक बार आप लोग वीडियो को स्टॉप करके इस प्रश्न को अच्छे से एक बार देख लीजिए आप लोग, ठीक है। चलिए अट्ठाईस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में किस शासक को सर्वप्रथम सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय दिया जाता है? सर्वप्रथम बात किया है तो ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन नंबर बी यानी कि बीम कडफिसेस को, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आपके अट्ठाईस नंबर प्रश्न का सही जवाब। उनतीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित मंदिरों में से किसे शैलकित स्थापत्य का आचार्य माना जाता है? बताइए किसे माना जाता है? तो ध्यान रखिएगा कैलाश मंदिर एलोरा, आप लोग ध्यान रखिएगा सी होगा उनतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है तीस नंबर, दिलवाड़ा जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो दिलवाड़ा का जैन मंदिर आपका हो जाएगा माउंट आबू पर स्थित है, ठीक है, बी होगा तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है इकतीस नंबर, महोदया किसका पुराना नाम है? तो ध्यान रखिएगा यह जो पुराना नाम हो जाएगा ना ऑप्शन सी कनौज का पुराना नाम हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है, कश्मीर का अकबर नाम से प्रसिद्ध सुल्तान कौन था? तो कश्मीर के अकबर नाम से प्रसिद्ध सुल्तान के बारे में अगर देखा जाए तो ध्यान रखिएगा सुल्तान जैनुल आबिदीन हो जाएंगे, ठीक है, डी हो जाएगा आपका बत्तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है, चित्तौड़ का कृति स्तंभ निर्मित हुआ था किसके शासनकाल में? देखिए यह जो स्तंभ निर्मित हुआ ना, ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए राणा कुंभा के शासनकाल में निर्मित हुआ, ये हो जाएगा तैंतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। अगला प्रश्न है चौंतीस नंबर, मध्यकालीन भारत में महत्तर और पार्टिकल पदनाम किसके लिए प्रयुक्त होते थे? किसके लिए होते थे? ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी ग्राम मुखिया के लिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन किताब नौसर नामक पुस्तक के लेखक था? देखिए इस पुस्तक के जो लेखक थे ना, ध्यान रखिएगा इब्राहिम आदिल शाह द्वितीय, ये हो जाएगा पैंतीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। छत्तीस नंबर प्रश्न है, पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन हुआ था? तो प्रथम वायसराय जो हुआ था डी अल्मीडा हुआ था, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी होगा छत्तीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। आगे देखिए सैंतीस नंबर प्रश्न को, कलकत्ता में एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना के समय बंगाल का गवर्नर जनरल कौन था? बंगाल का गवर्नर जनरल अगर आपसे पूछा जाए तो ध्यान रखिएगा आप लोग ऑप्शन नंबर यानी कि बी को, लॉर्ड वारेन हेस्टिंग थे, ठीक है। आगे देखिए अड़तीस नंबर प्रश्न, 1855 ईस्वी में संथालों ने किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? किस अंग्रेज कमांडर को हराया था? तो ध्यान रखिएगा, यानी कि मेजर बरो को हराया था, ठीक है। चलिए आगे देखिए उनतालीस नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में से किसे पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी? किसे किया गया था? तो ध्यान रखिएगा उनतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी माइकल मधुसूदन दत्त को, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका फोर्टी यानी कि चालीस नंबर, निम्नलिखित में कौन सा सही सुमेलित नहीं है, यानी कि गलत कौन सा है, यही आपसे पूछा गया है, ठीक है। देखिए अल हिलाल के संपादक कौन थे? तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, बिल्कुल पहला ऑप्शन सही है। न्यू इंडिया के संस्थापक एनी बेसेंट, ए भी सही है और बी भी सही है, क्योंकि न्यू इंडिया के संस्थापक कौन है? तो एनी बेसेंट है, ठीक है। आगे देखिएगा तो तहजीब उल अखलाक का जो संपादक है ना वो मोहम्मद अली जीना नहीं है, ध्यान रखिएगा। सर मैं लिख देता हूँ, सर सैयद सैयद अहमद खां है, ठीक है। तो देखिए गलत पूछा गया है, कौन सही नहीं है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा आपके प्रश्न का सही जवाब। तहजीब उल अखलाक का संपादक मोहम्मद अली जीना ना होकर के सर सैयद अहमद खां होगा, ठीक है। तो ऑप्शन सी आपके प्रश्न का सही है, ये गलत जवाब दिया गया है। बाकी देखिएगा संवाद कौमुदीन, तो राजा राम मोहन राय के द्वारा यह संपादक, यानी कि इसके संपादक कौन थे? राजा राम मोहन राय थे, ठीक है। ए बी डी सही है, सी गलत है, सी होगा चालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है इकतालीस नंबर, निम्न कारण से जीएनपी में श्रम की भागीदारी कम है। कारण आपसे पूछा गया है जीएनपी का, ठीक है ना, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के बारे में आपसे पूछा गया है, ठीक है, ध्यान रखिएगा लोग। ऑप्शन नंबर डी कीमतों की तुलना में मजदूरी कम, ऑप्शन डी हो जाएगा इकतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है, गन्ने की उचित एवं लाभप्रद कीमत निम्नलिखित में से कौन अनुमोदित करता है? कौन अनुमोदित करता है? देखिए यह प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन ए होगा आपके प्रश्न का सही जवाब, आर्थिक मामलों की मंत्रिमंडलीय समिति, ठीक है, ये होगा बयालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है तैंतालीस नंबर, निम्नलिखित में से गुलाबी क्रांति का संबंध, देखिए गुलाबी क्रांति का संबंध किससे है? तो ध्यान रखिएगा प्याज के उत्पादन से भी है, झींगा के उत्पादन से भी है, ठीक है, औषधिया उत्पादन से भी है। उपयुक्त सभी इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिए आप लोग, ठीक है। चलिए आगे देखिए चौवालीस नंबर, संचालन अधिशेष उत्पन्न नहीं कर होता है, संचालन अधिशेष उत्पन्न नहीं होता है। बताइए इस प्रश्न का सही जवाब क्या होगा? देखिए अगर इस प्रश्न के लिए सही जवाब का बात किया जाए तो आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है, सी आप लोग ध्यान रखिएगा, सॉरी डी आपके प्रश्न का सही जवाब होगा, सामान्य सरकारी क्षेत्र में, ठीक है ना।
पैंतालीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन औद्योगिक श्रमिक के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जारी करता है? उपभोक्ता मूल्य सूचकांक कौन जारी करता है? देखिए यह करता है श्रम ब्यूरो करता है। सी होगा पैंतालीस नंबर का सही जवाब, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, पढ़िए छियालीस नंबर, पौने शब्द किस खेल से संबंधित है? स्टैटिक जीके के प्रश्न है और आप सभी को बताना है। शब्दा-, शब्दावली से संबंधित हमेशा आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। शतरंज से हो जाएगा, पौने शब्द किससे हो जाएगा? शतरंज, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा छियालीस नंबर प्रश्न सही जवाब। सैंतालीस नंबर प्रश्न है, नारंग कप का संबंध किस खेल से है? नारंग कप का संबंध आपसे पूछा जाए तो आप लोग ध्यान रखिएगा बैडमिंटन से है, ठीक है। बैडमिंटन ऑप्शन नंबर ए होगा सैंतालीस नंबर प्रश्न का सही जवाब।
अगला प्रश्न अड़तालीस नंबर, साक्षी मलिक का संबंध किस खेल से है? ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी कुश्ती से है, ठीक है, बी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। उनचास नंबर प्रश्न है, राष्ट्रीय युवा दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? अगर राष्ट्रीय युवा दिवस के बारे में देखा जाए तो ध्यान रखिएगा बारह जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। एक दिसंबर को एड्स दिवस मनाया जाता है, आप सभी जानते हैं, ठीक है ना। तो सी हो जाएगा उनचास नंबर प्रश्न का सही जवाब, ठीक है। आगे देखिए आप लोग, आगे देखिएगा तो कार्बोरेटर का संबंध आंतरिक दहन इंजन से हो जाएगा, कार्डियोग्राम का संबंध हृदय गति से हो जाएगा, सीस्मोमीटर का ध्यान रखिएगा पृष्ठ स्थल की तीव्रता से हो जाएगा, ठीक है, सॉरी वक्रता से हो जाएगा। तो बी, सी और डी सही है, बाकी ऑप्शन ए गलत है, आपके प्रश्न गलत ही पूछा है, ठीक है। चलिए तिरपन नंबर प्रश्न है, पानी के एक गिलास में एक बर्फ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वह है बताइए, क्या कम होगा या बढ़ेगा या उतना ही रहेगा? तो ध्यान रखिएगा आप लोग उतना ही रहेगा, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। सी हो जाएगा तिरपन नंबर प्रश्न का सही जवाब। चौवन नंबर प्रश्न है, ऑटोमोबाइल के हाइड्रा यानी कि हाइड्रोलिक ब्रेक के कार्य करने का सिद्धांत क्या है? कार्य करने का सिद्धांत देखिएगा तो पास्कल का नियम आप लोग पढ़े होंगे, पास्कल के नियम पर कार्य करता है। डी होगा आपके प्रश्न का सही जवाब। जबकि आर्किमिडीज का सिद्धांत द्रव में कोई वस्तु डूबता है या तैरता है, ठीक है। चलिए न्यूटन से और बर्नौली से तो आप परिचित हैं ही, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, ठीक है। थर्मोस्टेट वह यंत्र है जो थर्मोस्टेट से क्या मापा जाता है? तो थर्मोस्टेट से किसी निकाय का तापक्रम स्वनियंत्रित करता है। सी हो जाएगा पचपन नंबर प्रश्न का सही जवाब। छप्पन नंबर प्रश्न देखिए, बादल आच्छादित रातें स्वच्छ आकाश वाली रातों से अधिक गर्म होती है क्योंकि, क्योंकि यानी कि कारण बताइए आप लोग। ध्यान रखिएगा ऑप्शन है बादल पृथ्वी तथा हवा में ऊष्मा का विकिरण को क्या करता है, रोकता है। ये हो जाएगा छप्पन नंबर प्रश्न का सही जवाब। संतावन नंबर प्रश्न है, सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है कौन सी तरंगे? सीटी स्कैन आप लोग जाकर के हॉस्पिटल में करवाए होंगे, ध्यान रखिए इसमें जो तरंग का उपयोग किया जाता है एक्स किरण का। डी हो जाएगा आपके प्रश्न का सही जवाब। इंपॉर्टेंट प्रश्न है हर एक एग्जाम के लिए, ठीक है।
चलिए अंठावन नंबर प्रश्न है, जब दो परमाणुओं के बीच आबंध बनता है तो प्रणाली यानी कि समुदाय की ऊर्जा घटती है, बढ़ती है या वैसे ही रहती है? तो ध्यान रखिएगा हमेशा ऊर्जा क्या होता है, घटता है। बी होगा अंठावन नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है उनसठ नंबर, रासायनिक तत्वों की आवर्त सारणी के बारे में निम्न में से कथनों पर विचार कीजिए और देखिए सही कथन का चयन कीजिए। जब आप इसको पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि किसी एक आवर्त के अनुदिश आयनन विभव धीरे धीरे कम होता है, नहीं ये तो गलत कथन दिया गया, ठीक है। आगे देखिए, तत्वों के किसी वर्ग में जैसे जैसे परमाणु भार बढ़ता है इलेक्ट्रॉन बंधुता कम होती है, यह कथन बिल्कुल सही है। दूसरा कथन क्या है, सही है, ठीक है। तीसरे कथन को देखिएगा तो किसी निर्दिष्ट आवर्तक में जैसे जैसे परमाणु संख्या बढ़ती है विद्युत ऋणात्मकता कम होती है, नहीं। तीसरा कथन क्या है, गलत दिया गया है, केवल दूसरा कथन सही है, केवल दो हो जाएगा आपके ऑप्शन नंबर बी उनसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब। साठ नंबर प्रश्न है, एक तरफ कथन दिया गया है और कूट के माध्यम से उत्तर बताना है और कारण दिया है, ठीक है। देखिए जब इस प्रश्न को आप लोग पढ़िएगा तो यहाँ देख लीजिए, सल्फ्यूरिक अम्ल को तनु बनाने के लिए पानी में अम्ल मिलाया जाता है, न कि अम्ल में पानी। कथन पढ़ लिए। कारण देखिए, पानी की विशिष्ट ऊष्मा बहुत अधिक होती है, सही है। जब आप ऑप्शन को देखिएगा तो ए और आर दोनों सही है, किंतु आर ए की स्पष्टीकरण नहीं करता है। यही होगा आपकी ऑप्शन बी साठ नंबर प्रश्न का सही जवाब। अगला प्रश्न है इकसठ नंबर, न्यूक्लियर रिएक्टरों में विमंदन और प्रशीतक दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ। तो दोनों की तरह प्रयुक्त होने वाला पदार्थ का नाम पूछा गया है, तो भारी जल D two O, D two O. और ध्यान रखिए हाल ही में जो बारह सौ पचहत्तर पर दरोगा मेंस का एग्जाम, सॉरी पीटी का एग्जाम हुआ था, और जो बिहार मद्य निषेध दरोगा का हाल ही में जो एग्जाम हुआ था, इसमें भारी जल से संबंधित प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। चलिए आगे आप लोग देख लीजिए अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न बासठ नंबर भी जब देखिएगा तो कथन और कारण से संबंधित प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। और देखिए प्रश्न है, फॉर्मिक एसिड एसिटिक एसिड से अधिक तेज अम्ल है, तो यह सही है, ठीक है, कथन सही दिया गया है। जब कथन देखिएगा फॉर्मिक एसिड ऑर्गेनिक एमिड है, तो देखिए यह भी कथन क्या है, सही है। लेकिन जब आप ऑप्शन को देखिएगा तो ए और आर दोनों सही है, किंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है, ठीक है, दोनों सही है लेकिन स्पष्टीकरण सही नहीं है, तो बी हो जाएगा बासठ नंबर प्रश्न का सही जवाब। तिरसठ नंबर प्रश्न है, एथिल अल्कोहल में निम्न को मिलाकर पीने के योग्य बनाया जाता है।
तो ध्यान रखिएगा आप लोग, ऑप्शन बी मेथनॉल एवं पिरिडीन को मिलाया जाता है। बी होगा तिरसठ नंबर प्रश्न का सही जवाब। चौंसठ नंबर प्रश्न है, नीलगाय निम्नलिखित कुल में आती है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। देखिए इस प्रश्न के लिए सही जवाब ऑप्शन डी हिरण में आती है, ठीक है। पैंसठ नंबर प्रश्न है, सबसे बड़ा अकशेरुकी है क्या है? तो ध्यान रखिए आप लोग पैंसठ नंबर प्रश्न के लिए ऑप्शन नंबर बी को ध्यान रखिए, स्क्विड हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए छियासठ नंबर प्रश्न, निम्नलिखित में कौन सा कथन प्राणियों के स्तंभ कोशिकाओं के प्रत्यारोपण के संदर्भ में असत्य है? असत्य कौन सा कथन है? तो असत्य अगर आप लोग देखिएगा तो छियासठ नंबर प्रश्न का सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन डी, ये केवल भ्रूण में पाई जाती है, ठीक है ना। चलिए आगे देख लीजिए आप लोग सत्तर नंबर, निम्न में से कौन सा सही है? सही आपको बताना है। सही अगर देखिएगा तो शरीर में सारा रक्त किडनी के माध्यम से शुद्ध होता है, यही ऑप्शन सही है सी, और सी ही आपके सड़सठ नंबर प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देख लीजिए, एक तरफ सूची दिया गया है, एक तरफ सूची वन, एक तरफ सूची टू, ठीक है। एक तरफ विटामिन दिया गया है और उससे संबंधित देख लीजिए स्रोत दिया गया है, ठीक है। ध्यान रखिएगा विटामिन का अगर बात किया जाए, विटामिन का अगर बात किया जाए तो आप लोग हमेशा ध्यान रखिएगा, यानी कि यह कैरोटीन, कैरोटीन से संबंधित हो जाएगा, ठीक है। एंजाइम जो हो जाएगा पेप्सिन से संबंधित हो जाएगा। ए का दो हो गया और बी का एक हो गया, ठीक है। वही देखिएगा हार्मोन, तो ध्यान रखिएगा एस्टेस्ट्रॉन और पोजेट्रॉन हो जाएगा, ठीक है। यानी कि सी का चार हो जाएगा, आप प्रोटीन जो हो जाएगा ध्यान रखिएगा केराटिन से हो जाएगा, ठीक है। तो मिला लीजिए डी का कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। तो ए का दो, बी का एक, सी का चार और डी का तीन। तो ए का दो, बी का एक, सी का चार, डी का तीन। ऑप्शन बी में दिया गया है कूट, देख लीजिए आपके प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। उनहत्तर नंबर प्रश्न है कृत्रिम प्रकाश, कृत्रिम प्रकाश क्या है? तो देखिए अगर कृत्रिम प्रकाश को अगर देखिएगा आप लोग तो ध्यान रखिए प्रकाश संश्लेषण के कारण हो सकता है, ठीक है, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न है सत्तर नंबर, जीवों में अनुवांशिक लक्षण संतान में ले जाए जाते हैं, तो किसके द्वारा ले जाए जाते हैं? तो ध्यान रखिए आप लोग ऑप्शन बी क्रोमोसोम के द्वारा, ठीक है, क्रोमोसोम के द्वारा ले जाए जाते हैं। मानव में कितना होता है? ध्यान रखिएगा तेईस जोड़ा होता है, ठीक है, तेईस जोड़ा होता है या छियालीस दे देगा संख्या में, ठीक है। चलिए आपके सेशन का सेवेंटी जो जीके और जीएस के प्रश्न थे कंप्लीट हुआ। रेगुलर आज से टेस्ट चलेगा, आप लोग सक्रिय हो जाइए। एक मंथ के अंदर आपके Bihar Police का एग्जाम हो जाएगा, ठीक है। अगर आप नहीं लगिएगा तो सिलेक्शन नहीं होगा, क्योंकि आप लोग बहुत नॉर्मल पढ़ाई अपना कर दी है, ठीक है ना। नॉर्मल मत कीजिए, लगे रहिए, सिलेक्शन जरूर होगा। चलिए बताइए आपका स्कोर कितना हुआ सत्तर में, ठीक है, ताकि हमें लगे कि पहले से आप कितना अच्छे कर पा रहे हैं या कितना खराब कर पा रहे हैं, ठीक है ना।
सेशन अच्छा लगा हो जरूर सेशन को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ताकि ऐसे पैड बैच के फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट इस चैनल के माध्यम से जो कराया जाता है आप तक सीधा पहुंच सके। ठीक है, चलिए तो सेशन को यहीं पर समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं अगले सेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।